Hello and welcome friends, gamma की बात करने वाले हैं और ये कोई corona variant नहीं है ये एक formula है जो की libra calc में use होता है अब यहाँ पर कुछ values लिखी हुई है और formula हम second वाले column में लगाने वाले है तो चलिए ये लगाते हैं देखते हैं कि इसको हम कैसे use कर सकते हैं सबसे पहले तो यहाँ पर मैं border बना देता हूँ ये all border कर देता हूँ like इस तरीके से और यहाँ पर click करके और all border पर click कर देता हूँ तक यहाँ पर border लग जाए यह border लग चुका है अब यहाँ पर gamma formula हम लगाते हैं तो यहाँ पर यह value आ जाती है और अगर मैं इसको नीचे की तरफ drag करता हूँ चला जाता हूँ तो यह कुछ इस तरीके से हमारे सामने आ जाएगा ठीक है आप देख सकते है result आपके सामने है अगर मैं इसमें कुछ बढ़ाता हूँ या घटाता हूँ यह कर दिया मैंने तो यह result भी आपका change होता चला जाएगा तो यह gamma formula है पूछा गया था कि कैसे use किया जाए इसको तो use करने का यह तरीका हो सकता है और बहुत कोई use में नहीं आता है तो आप चुकी demand था तो पूछा गया था मुझसे तो मैंने बता दिया कि यह gamma formula कैसे use करते हैं आप इसको excel में भी use कर सकते हैं excel के earlier versions में यह आपको देखने को मिल जाएगा और google sheet में तो है ही है तो अगर video पसंद आए तुशे share करें thank you for watching this video